नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिमानी नैथानी और आप देख रहे हैं NN Bollywood, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं दूरदर्शन की। वो इसलिए क्योंकि अगर आज इस लॉकडाउन के दौर में, फिलहाल जो ये लॉकडाउन चल रहा है, उसमें अगर किसी को कुछ फायदा हो रहा है तो वो है दूरदर्शन। जी हाँ, अभी तमाम जो पुराने पुराने जो आप Mahabharat, Ramayan और तमाम ऐसे सीरियल्स देख रहे हैं, उस वजह से दूरदर्शन जो है वो बाकी तमाम चैनल्स को पछाड़ता नजर आ रहा है टीआरपी की रेस में। जी हाँ, इस पर हम करेंगे तफसील से बात, लेकिन हमेशा की तरह आपको अपनी ड्यूटी निभानी है और वो ड्यूटी ये है कि अगर अभी तक आपने NN Bollywood channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इसको सब्सक्राइब कीजिए। तमाम नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं ये भी बताना ना भूलें। चलिए अब आपको दिखाते हैं कि कैसे आखिर पछाड़ रहा है टीआरपी की रेस में दूरदर्शन तमाम चैनल्स को। लॉकडाउन की वजह से रीटेलीकास्ट हुए रामायण और Mahabharat को लोग काफी पसंद कर रहे हैं। Mahabharat की वापसी से इस सीरियल में काम करने वाले कलाकारों की भी काफी चर्चा हो रही है। इस शो में काम करने वाले कृष्ण नीतीश भारद्वाज हों या फिर द्रौपदी का किरदार निभाने वाली Roopa Ganguly, सभी इन दिनों सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। आज हम आपको बताएंगे कि Mahabharat से आपके फेवरेट किरदार आजकल क्या कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं कृष्ण का किरदार निभाने वाले नीतीश भारद्वाज। BR Chopra की Mahabharat में नीतीश भारद्वाज को आज इतने साल बाद भी लोग याद करते हैं। 90 के दशक में कैलेंडर की तस्वीर में भी भगवान कृष्ण की तस्वीर की जगह नीतीश की ही तस्वीर नजर आती थी। नीतीश भारद्वाज आज भी एक्टिंग करते हैं और कई फिल्मों में नजर भी आ चुके हैं। अब बात द्रौपदी का किरदार निभाने वाली Roopa Ganguly की। इस ऐतिहासिक शो में द्रौपदी का किरदार अभिनेत्री Roopa Ganguly ने निभाया था। रूपा हिंदी के अलावा कई बंगाली सिनेमा की फिल्मों में भी नाटक कर चुकी हैं, फिल्में कर चुकी हैं। इन दिनों Roopa Ganguly बीजेपी पार्टी की तरफ से राजनीति में हैं। अब बात करते हैं इस धारावाहिक में अर्जुन का किरदार निभाने वाले फिरोज खान की। फिरोज खान इसके शो के बाद कई फिल्मों में भी नजर आए और आज भी सिनेमा जगत में सक्रिय हैं। अब बात इस सीरियल में युधिष्ठिर का किरदार निभाने वाले गजेंद्र चौहान की। गजेंद्र चौहान ने 500 से ज्यादा टीवी सीरियल्स और करीब 100 से ज्यादा फिल्मों में काम किया है। इसके साथ ही गजेंद्र चौहान FTII के चेयरमैन भी रह चुके हैं। इस शो में दुर्योधन का किरदार पुनीत इस्सर ने निभाया था। पुनीत इस्सर विलेन के तौर पर फिल्म जगत में मशहूर थे, क्योंकि एक फिल्म की शूटिंग के दौरान पुनीत के घूसे की वजह से अमिताभ बच्चन को कई महीने तक अस्पताल में रहना पड़ा था। पुनीत इस्सर कई फिल्मों में भी नजर आए हैं। अब बात Mahabharat में कर्ण का किरदार निभाने वाले पंकज धीर की। पंकज धीर इस शो के बाद कई फिल्मों और धारावाहिकों में नजर आ चुके हैं, लेकिन उन्हें कर्ण जैसी सफलता कभी नहीं मिली।
Mahabharat में भीष्म पितामह का किरदार मुकेश खन्ना ने निभाया था। इस शो के अलावा लोग उन्हें शक्तिमान के रूप में भी जानते हैं। मुकेश खन्ना के ये दोनों ही शोज आज के वक्त में भी लोगों को याद हैं। फिलहाल मुकेश खन्ना लोगों को एक्टिंग सिखाते हैं। अब बात इस शो में गांधारी का किरदार निभाने वाली रेणुका इसरानी की। रेणुका इसरानी इस शो के बाद कई टीवी सीरियल्स और फिल्मों में नजर आ चुकी हैं। इन दिनों भी वो एक्टिंग में एक्टिव हैं। ये थे Mahabharat के वो किरदार जिनके बारे में सभी जानना चाहते हैं। Mahabharat में निभाए गए पात्र भारत के हर घर का हिस्सा बन गए थे। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा बताना ना भूलिएगा। इस तरह के तमाम और वीडियोस, तमाम और स्टोरीज हम आपके सामने लेकर हाजिर होंगे, लेकिन वो तभी पॉसिबल हो सकता है, तभी आपको नोटिफिकेशन मिल सकते हैं जब आप इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। फिलहाल के लिए इतना ही।